Hello friend, Lingaraj Patel cooking channel में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। आज हम बनाएँगे सूप। आज की ये सूप को हम बनाएँगे बॉयल किया हुआ लाल चना का पानी से। ये पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातचीत ना करके आज की ये सूप की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए है लाल चना, इसको हमने बॉयल कर लिया है। इसको बॉयल करने के बाद इसका सारा पानी को हमने छान लिया है। ये देखिए, ये है छाना हुआ पानी। मैंने जब घर में लाल चना का रेसिपी बनाया था तो चना को बॉयल किया था और जब मैं चना को छान लिया, उसमें से ये पानी निकला है। अक्सर हम इसको फेंक देते हैं, लेकिन इसको फेंकना नहीं है। मैं आज आपको इससे ही सूप बना के दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा gota jira, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा लहसुन का कलियाँ। लहसुन का कलिया को डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Hari mirchi, इसको हमने एकदम बारीक करके काट लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा प्याज। तो चलिए हम इसको हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, अभी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम इसी स्टेज में इसका ऊपर जो हमारा बॉयल किया हुआ चना का पानी है उसको डाल देंगे और सारा पानी को डालने के बाद इसको हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और नमक को डालने के बाद अभी हम इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस और ये हमने डाल दिया नींबू का रस। इसको इसमें डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब हम इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए उबाल लेंगे और ये देखिए इसमें बहुत ही अच्छा उबाल आ रहा है और ये बन के रेडी भी हो गया है। तो चलिए अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करते हैं और सर्व करने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक बाउल और ये हमने डाल दिया गर्मा गर्म चना का सूप। दोस्तों, आज मैं जिस तरीके से आपको इसको बना के दिखाया हूँ, इसको आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। और जिसने भी मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरा आने वाला हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, आज का मेरा सूप का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.